ये सर सेठ कस्तूरचंद डागा है, दीवान बहादुर डागा है, जिन्होंने 1855 से लेके 1917 तक एक उद्योगपति, जमींदार, परोपकारी और एक अग्रणी व्यक्ति थे, जिन्होंने व्यापार के हब एंड स्पोक मॉडल की अवधारणा रखी। नागपुर से बीकानेर आए थे। ये बीकानेर के कस्तूरचंद डागा जी की एक प्रॉपर्टी है। इन्हें सर सेठ इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये राजा महाराजाओं को पैसे फाइनेंस किया करते थे, एक तरह से रिजर्व बैंक थे। तो राजा महाराजा इन्हें उपाधि दिया करते थे, जैसे दीवान बहादुर, राय बहादुर, वैसे ही इन्होंने सर सेठ के नाम की उपाधि ली है। ये इनकी एक प्रॉपर्टी है जहाँ पर ये घोड़े रखा करते थे। अस्तबल है ये, ना कि कोई इनकी हवेली है। इन जगह के बारे में हम आपको बता रहे हैं, जो इनके इतने ये लोग पैसे वाले हुआ करते थे कि जो इनके घोड़े रखते थे वो इतनी अच्छी जगह में रहते थे। ये आज प्रॉपर्टी है, ये एक भवन के रूप में उपयोग में ली जा रही है। विवाह शादी में इनको किराए पे देते हैं और भवन के रूप में काम में लेते हैं। कोई इसमें चेंजमेंट नहीं किया गया है। ये जो जगह आप देख रहे हैं सामने के कमरे, इसके अंदर इनके घोड़े जो देख रेख करते थे वो लोग यहाँ पर रहते थे, उनकी ये जगह हैं। यहाँ पर अब इनके पुराने सामान रखे हुए हैं, जैसे पुरानी गाड़ियाँ, घोड़ों के अस्तबल के सामान। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पुरानी चीज़ों के बारे में बताएंगे। हमने इनकी ये हवेली है, यहाँ पर विजिट किया और सोचा कि आप लोगों तक भी पुरानी हवेलियों की जानकारी पहुंचाएं। ये जो जगह आप देख रहे हैं, ये गाड़ियाँ, ये लगभग 100 साल पुरानी ये गाड़ियाँ हैं। ये घोड़ों के पीछे जो लगाई जाती थी, इनके आगे घोड़े जोड़े जाते थे और पीछे ये गाड़ियाँ लगाई जाती थी। ये सारी लकड़ी की और लोहे की चादर की बनी हुई है, जो लोहार लोग अपने हाथ से बनाया करते थे। ये सारी जगह घोड़ों के अस्तबल की जगह है। यहाँ पर इनके घोड़े होते थे, जिनको यहाँ पर उनको रोकते थे घोड़ों को। ये जितने भी दरवाजे आप देख रहे हैं, इन सब में पुराने ज़माने की गाड़ियाँ और पुराने ज़माने के सामान यहाँ पर रखे हुए हैं। ऐसे ही हम आपको एक पुराने ज़माने की गाड़ी बता रहे हैं। आप देख सकते हैं ये भाई साहब गेट खोल रहे हैं और यहाँ पर ये पुराने ज़माने की गाड़ी है।
पहले गाड़ी रखना बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। जिन लोगों के पास में सबसे ज़्यादा पैसा हुआ करते थे वही लोग गाड़ी रखते थे। तो ये जो सर श्रेष्ठ कस्तूरचंद जी डागा है, दीवान बहादुर डागा है, राय बहादुर डागा है, सबसे पहले बीकानेर में इन्हीं के पास में गाड़ी थी और इन्हीं से ही राजा महाराजा बीकानेर के ये गाड़ी ले जाया करते थे। कितनी शानदार गाड़ी है, लग्जरी गाड़ी है। आज के ज़माने में ऐसी गाड़ी मिलती नहीं है। ये सबसे पहली गाड़ी होगी शायद बीकानेर की। बहुत ही शानदार जानदार गाड़ी है। आज भी ये गाड़ी चलती है। इनका मॉडल लुक देखकर बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पर और सामान भी रखे हुए हैं। घोड़ों के पीछे जोड़ने वाले जो तांगे होते हैं वो भी यहाँ पर रखे हुए हैं, जिन पर ही पहले लोग यात्रा करते थे। पहले तांगे हुआ करते थे, कोई गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल, जीप, कारें वगैरह नहीं होती थी, तांगों का ज़्यादा प्रयोग होता था। तो यहाँ पर ये घोड़ों के पुराने सामान यहाँ पर रखे हुए हैं। अब ना तो घोड़े हैं और ना ही इनका अस्तबल रहा है, ये केवल जगह है जो देखने के लायक है। तो हमने सोचा कि आप लोगों तक पुरानी चीज़ों की जानकारी पहुँचाई जाए। ये घोड़ों के जो जोड़ने वाले सामान है वो यहाँ पर सारे रखे हुए हैं। ये पुराने सामान है यहाँ पर। ये तांगा है, इनकी जो सीट है वो सारी लेदर की बनी हुई है। बहुत ही शानदार और बढ़िया तरीके का लेदर है। आज भी इस लेदर की चिकनाहट और बहुत ही अच्छी है। अब इनकी देख रेख नहीं हो रही है, केवल ये एक पुराने सामान के रूप में पड़ा है। तो यहाँ पर इसके ऊपर धूल मिट्टी वगैरह जमी हुई है। ये जो कस्तूरचंद जी डागा है ये नागपुर से बीकानेर आए थे। ये बड़े ही उद्यमी और व्यवसायी है, जो सबसे बड़े, इनका व्यापार बहुत ही फैला हुआ था, जो कि लाहौर जो पाकिस्तान में है, यहाँ तक बर्मा तक इनका व्यापार फैला हुआ था। बहुत पैसे वाले लोग थे, बहुत ही, आज भी इनकी बहुत ही संपत्ति है, बहुत ही पैसे हैं। ये गाड़ी अंदर से आप देख सकते हैं, इनका मॉडल कितनी शानदार गाड़ी है, चलती है ये गाड़ी, आज भी बंद नहीं है। इस गाड़ी का उपयोग कर सकते हैं। इस हवेली के मालिक बाहर रहते हैं, आते हैं तो देखते हैं इनको, थोड़ा बहुत चलाते भी है। इनका सीट कवर सारा लेदर का है, बहुत ही शानदार गाड़ी है। इनका स्पेस वगैरह। लेडी अमृताबाई डागा कॉलेज नागपुर में स्थित एक महिला कॉलेज, जिसका नाम उनकी पत्नी अमृताबाई डागा के नाम पर रखा गया था। उस समय उनके योगदान में एक था जब महिला की शिक्षा समाज में अंतिम प्राथमिकता थी। कस्तूरचंद डागा ने 3,70,000 रुपये दान किए थे, तब जाकर बीकानेर की पहली रेलवे लाइन आई थी और रेलवे लाइन की बीकानेर को सुविधा मिली थी।
1880 में बीकानेर राज्य से राय बहादुर की उपाधि प्राप्त की। 1887 में ब्रिटिश सरकार से राय बहादुर और 1903 में दीवान बहादुर के रूप में उन्होंने उपाधि प्राप्त की। इन्होंने कई सम्मान और कई खिताब जीते हैं। इनका नाम इतिहास में सुनहरे अक्षरों में लिया जाता है।
राय बहादुर बंसीलाल अबीरचंद डागा एक RBBA company है इनकी, जिनकी विभिन्न क्षेत्रों में 22 से अधिक व्यापार हैं और उस समय के कई सौ करोड़ रुपए के मालिक थे ये।
ये पुराने ज़माने की गाड़ी है, आप देख सकते हैं इस गाड़ी का मॉडल, लाइटें वगैरह, डिज़ाइन वगैरह बहुत ही शानदार और जानदार गाड़ी है। ये चलती है आज भी। इस गाड़ी के अंदर पेट्रोल डालकर चलाने की ज़रूरत है। फ़िलहाल ये गाड़ी यहाँ पर खड़ी है क्योंकि यहाँ सब में एक एक गाड़ियाँ खड़ी है। रईस लोग हैं, पुराने पैसे वाले लोग हैं, तो यहाँ पर इनकी गाड़ियाँ खड़ी है। ये खुद बाहर रहते हैं।
ये पुराने ज़माने की गाड़ियाँ हैं, लगभग इनको 100 साल हो चुके हैं। इनको घोड़ों पर जोड़ा जाता था और इसमें बैठकर इधर उधर की यात्रा करते थे या फिर कुछ सामान वगैरह इन गाड़ियों पे लाद कर लाते थे। आप देख सकते हैं सारी ये लकड़ी की बनी हुई है। इनके जो टायर है ये भी लकड़ी के बने हुए हैं। इनके चारों ओर लोहे की एक चादर से बनाई हुई है।
ये जो जगह आप देख रहे हैं, इस जगह के नीचे पूरे में अंडरग्राउंड बना हुआ है, जो बहुत ही बड़ा अंडरग्राउंड है। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम धरातल से संबंधित चीज़ों के बारे में आपको बताते रहेंगे। ऐसे नए नए वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। धन्यवाद।